पूजा की विधि किस प्रकार है उसमें मैं आपको बहुत साधारण तरीके से इस प्रकार से बता देता हूं। पहले आप भगवान गणेश और लक्ष्मी की प्रार्थना करिए। गजाननम भूत गणाधिवेदम कपिजम्बू फलचारु भक्षणम उमासुतम शोक विनाशकारकम नमामि विघ्नेश्वर पाद पंकजम। उसके बाद सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते, ये हो गई। उसके बाद आप गुरु का ध्यान करिए। गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर गुरुर् साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे। उसके बाद आप आचमन करिए, तीन बार जल लेकर आचमन कीजिएगा। उसके बाद बाएं हाथ में जल लेकर अपने ऊपर प्रोक्षण और सामग्री पर प्रोक्षण करिएगा। जिसको मंत्र आता है ओम पवित्रो पवित्र वा सर्वस्तांग, उसको मंत्र आता है मंत्र के हिसाब से करें। उसके बाद पृथ्वी का ध्यान करें। आप पृथ्वी पर स्पर्श करके पृथ्वी का ध्यान करें, आसन का ध्यान करें। उसके बाद आप प्राणायाम जिनको आता है तो तीन बार प्राणायाम करें। उसके बाद हाथ धोकर सूर्य को अर्घ दें। सूर्य को अर्घ देने के बाद प्रणाम करते हुए उसके बाद जिस प्रकार आप अपनी स्नान जिन देवता का कर रहे हैं, जैसे लक्ष्मी जी की हमें पूजा करनी है तो लक्ष्मी जी की पूजा के लिए पहले हमें जिस प्रकार से हम अपना स्नान करते हैं उसी पर पहले पादोर्पाद्यम, पैरों पर, हस्तो अर्घ्यम, हाथों पर जल, मुखे आचमनियम, मुख पर जल, सर्वांगे स्नानम समर्पयामि, फिर सब स्नान कराएं। फिर उसके बाद जो लोग पंचामृत बनाकर करते हैं, दूध चढ़ाएं, दही चढ़ाएं, शहद चढ़ घी चढ़ाएं, उसके बाद शहद चढ़ाएं और उसके बाद शर्करा चढ़ाएं और उसके बाद गंधोदक थोड़ा सा चंदन मिला के और चंदन मिश्री इत्यादि मिला के गंधोदक स्नान कराएं। और अन्य प्रकार के जो जल होते हैं उनसे भी आप जल करा के फिर शुद्ध स्नान करा के उनको पोंछकर उन पर वस्त्र उनको पहनाएं, उन पर उसके बाद डोरी पहनाएं और डोरी के बाद उनको गणेश भगवान को यज्ञोपवीत चढ़ाएं, फिर उनको अच्छी तरह से गंध अक्षत अर्थात तिलक करें उनका, और फिर उसके बाद दीपक दिखाएं। दीपक दिखाने के बाद उनको नैवेद्य लगाएं, मतलब भोग लगाएं। फिर उसके बाद ऋतुफल चढ़ाएं। मीठा पान दीपावली में अवश्य चढ़ाना चाहिए, मीठा पान उनको लगाइए। उसके बाद दक्षिणा चढ़ाइए। दक्षिणा चढ़ाने के बाद ये सब करने के बाद आप आरती करें, फिर वंदना करें और फिर उनसे क्षमा याचना मांगें। इस प्रकार की पूजा बड़ी साधारण पूजा है। इस प्रकार से जब आप पूजा करेंगे तो इसका लाभ आपके जीवन में अवश्य पड़ेगा।